नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो motorberg और आज इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ off road test Maruti Suzuki Ignis का। तो ये दोस्तों एक सिटी एंड हाईवे व्हीकल है, सिटीज़ और हाईवेज में ये काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करती है, लेकिन ऑफ रोड में ये कैसी परफॉर्म करेगी इसके बारे में हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। वैसे दोस्तों ये कोई ऑफ रोडर नहीं है, लेकिन फिर भी एक दो कैरेक्टरिस्टिक आपको इसमें मिलते हैं, जैसे कि ये 15 इंचेस के व्हील्स आपको बेस वेरिएंट से ही मिलेंगे इसके। बाकी आपको 180 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है, जिसकी वजह से ये गाड़ी ऑफ रोड्स में यानी कि खराब रास्तों में काफ़ी अच्छी परफॉर्म करती है। अभी ऑफ रोड दो टाइप के होते हैं, एक में रास्ते काफ़ी ज़्यादा ख़राब होते हैं, जैसे कि आप इसका रेफरेंस ले सकते हो, तो गड्ढे ना काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं, तो इन रोड से दोस्तों कुछ ही गाड़ियाँ जा सकती है, जैसे कि महिंद्रा थार, फॉर्च्यूनर या फिर एंडेवर जैसी गाड़ियाँ। ignis तो इन रोड्स में बिल्कुल नहीं जा सकती, ये मुझे पता है। लेकिन इस सड़क के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ये दोस्तों एक मिट्टी वाली सड़क है और इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा गड्ढे हैं। भले आपको वीडियो में उतना ज़्यादा पता ना चले, लेकिन काफ़ी सारे गड्ढे यहाँ पर भरे पड़े हैं एंड इसके ऊपर कल ही काफ़ी ज़्यादा ज़ोरदार बारिश आई थी, जिसकी वजह से फिसलन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग बन जाता है इन रोड से गाड़ी को ले जाने में। एंड एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने इससे पहले कभी भी ignis को बारिश के समय पर इन रोड से नहीं चलाया है। तो ignis कैसी परफॉर्म करेगी इन रोड्स में, इसके बारे में हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो ये है दोस्तों इसकी इनिशियल परफॉर्मेंस। वैसे गाड़ी को जो है मैं ज़्यादा पुश नहीं करने वाला, इसको मैक्सिमम सेकेंड गियर तक ही चलाएंगे, because गड्ढे वगैरह काफ़ी ज़्यादा मौजूद हैं एंड रास्ते भी काफ़ी ख़राब हैं, तो अगर मैं ज़्यादा इसको पुश करूँगा तो थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, तो इसलिए आराम से इसको चलाएंगे। एंड जिस तरह से इसका कैबिन हिल रहा है तो उससे आप अंदाज़ा लगा ही सकते हो कि सड़क पर कितने सारे गड्ढे मौजूद हैं। लिटरली सड़क काफ़ी ज़्यादा ख़राब है एंड इसके ऊपर फिसलन भी काफ़ी ज़्यादा है। एक दो बार व्हील स्पिन भी मारा था कार ने। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके जो व्हील्स हैं ना, वो एक्चुअल में स्टॉक टायर्स हैं जो कि कंपनी से मिलते हैं आपको, तो मैंने टायर्स में कोई अपग्रेड नहीं किया है। तो अगर आप इसमें थोड़े वाइड या फिर ऑफ रोड टायर्स वगैरह लगवाएंगे तो आपको थोड़ी अच्छी राइड क्वालिटी जो है ख़राब रास्तों में मिलेगी। अभी जिस तरह से गाड़ी हिल रही है उस हिसाब से आप इसके राइड क्वालिटी का अंदाज़ा लगा सकते हो। तो मैं अपने पुराने वीडियोस में हमेशा कहता हूँ कि इसकी जो मतलब ignis की जो राइड क्वालिटी है वो थोड़ी स्टिफर साइड में है, क्योंकि इसमें आपको स्टिफर सस्पेंशन मिलते हैं। और इसका जो लाइव डेमो है वो आप अभी देख ही सकते हो। हर छोटे मोटे गड्ढों में ये गाड़ी कम्प्लीटली हिल रही है, जो झटका वगैरह है वो काफ़ी ज़्यादा अंदर की तरफ फील हो रहा है। तो खराब रास्तों में आपको कंफर्टेबल राइड तो ये गाड़ी प्रोवाइड नहीं कर सकती, जैसा कि आप देख ही सकते हो। बट ये कोई बड़ी बात नहीं है, आपको बहुत जल्दी जो है इन सस्पेंशन की आदत लग जाएगी।
इसके अलावा मुझे पावर एंड पिकअप के हिसाब से इस गाड़ी में कोई भी कमी महसूस नहीं हुई है। अभी गाड़ी में लगभग तीन लोग बैठे थे, लेकिन इसके बावजूद भी यह आराम से चढ़ रही थी। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप इस रोड को देखेंगे तो यहाँ पर गड्ढे, पत्थर वगैरह काफ़ी ज़्यादा है, फिसलन भी बहुत ज़्यादा थी, लेकिन इसके बावजूद भी यह आराम से चढ़ गई बिना किसी दिक्कत के। तो ये लेवल ऑफ परफॉर्मेंस आपको मिलती है मारुति ignis के अंदर। बाकी कंप्लीट ऐसे खराब रस्तों में आराम से चल रही थी, बिल्कुल भी मुझे परफॉर्मेंस के हिसाब से कमी महसूस नहीं हुई। एक और सरप्राइजिंग चीज़ मुझे इस कार में ये लगी कि बड़े बड़े गड्ढों के अंदर भी ये काफ़ी स्टेबल ही चल रही थी। मतलब ऐसा फील नहीं हो रहा था कि गाड़ी ऐसे पलट जाएगी या फिर झूलने वाली जो फीलिंग होती है ना, वो मुझे बिल्कुल भी इसमें नहीं लगा। और ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, because ignis से पहले हमारे पास थी मारुति की वैगनार। अभी वैगनार में क्या होता था कि अगर मैं नॉर्मल छोटे मोटे गड्ढों में भी चलाऊँ तो वो गाड़ी ऐसी फील होती थी कि कम्प्लीटली ऐसी झूलने वाली फीलिंग उस गाड़ी के अंदर आती थी, लेकिन वो चीज़ ignis के अंदर बिल्कुल भी नहीं है। इवन बड़े बड़े गड्ढों के अंदर भी ये काफ़ी स्टेबल ही चलती है। अभी इसका रीज़न तो मुझे पता नहीं है, लेकिन बहुत अच्छी परफॉर्म कर रही है खराब रस्तों में। और इस वीडियो को आप उन लोगों को ज़रूर से शेयर करना जो लोग कहते हैं ना ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा मैटर नहीं करता। तो 180 एम एम का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद हो रहा है इन रोड्स पर, क्योंकि फॉर एग्जांपल ignis के सेगमेंट में काफ़ी सारी गाड़ियाँ अवेलेबल है, जैसे कि टाटा की टियागो जिसमें आपको 170 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। बाकी आपको स्विफ्ट और वैगनार भी मिलती है जिसमें आपको 165 एम एम के आसपास ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। अभी 180 एम एम और 165 एम एम के बीच में उतना भी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ 1 सेंटीमीटर के आसपास आपको ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है ignis के अंदर, लेकिन फिर भी रियल लाइफ में ये काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है। अभी मैं लगभग एक किलोमीटर तक गाड़ी चला चुका हूँ, काफ़ी सारे गड्ढे थे, लेकिन इसके बावजूद भी ignis का जो नीचे की चेसी होती है ना वो बिल्कुल भी नहीं टकराई है ज़मीन से। बाकी जैसे कि मैंने बताया मेरे पास पहले वैगनार थी, तो वैगनार को मैं बहुत बार जो है इन रोड्स में चला चुका हूँ, तो उसमें ग्राउंड क्लियरेंस का बहुत ज़्यादा इशू होता था, हर छोटे मोटे गड्ढों में उसका नीचे का हिस्सा टकरा जाता था। तो डेफिनेटली यहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है, स्पेशली अगर आपकी रनिंग खराब रस्तों में ज़्यादा है तो। बाकी 15 इंचेस के जो व्हील्स है वो भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो रहे हैं, because जो छोटे मोटे गड्ढे और जो पत्थर वगैरह है ना वो ज़्यादा फील नहीं होते अंदर की तरफ। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। अभी ऑफ रोड के हिसाब से ignis ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। खराब रस्तों में अगर आपकी थोड़ी बहुत रनिंग है तो ignis में आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली, एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा बेहतर परफॉर्म किया गाड़ी ने। बाकी ऑफ रोड के रिगार्डिंग मैं पार्ट टू वीडियो डालने की भी कोशिश करूँगा, तो अगर आपको देखना है तो ज़रूर से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना। एंड इसी के साथ चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।